ओके तो गाइस फाइनली आज का मंडे नाइट रॉ का एपिसोड खत्म हो चुका है एंड कहना पड़ेगा यार डब्ल्यू डब्ल्यू एक के बाद एक बैंगर शो रखवा रही है। मतलब पिछला मंडे नाइट रॉ का शो देखो तो वो भी इतना ज्यादा कमाल का था और आज के तो भाई आप क्या ही बताऊं, इतना कमाल का शो डब्ल्यू डब्ल्यू ने रखवाया ना। मतलब यार डब्ल्यू डब्ल्यू जब ऐसे शोज रखवाती है ना तो देखने में और भी ज्यादा मजा आता है। मैं बिना देरी के आपको पूरा शो डिटेल में बताता हूँ, बस उससे पहले आप लोग अगर चैनल पर पहली बार पधारे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले गाइस जो शो की स्टार्टिंग है वो होती है हमारी women's world heavyweight champion, sorry new women's world heavyweight champion Becky Lynch के साथ। बैकी लिंच रिंग में आती है और फिर अपना वही रोना धोना शुरू कर देती है कि भाई मैं इतने टाइम से चैंपियन बनना चाहती थी, मैंने रेसलमेनिया के अंदर भी रिया रिप्ले के सामने बहुत ट्राई किया बट अनफॉर्चुनेटली मैं वहां पे चैंपियन नहीं बन पाई, पर अब मैं फाइनली आपके सामने एज अ न्यू चैंपियन खड़ी हूँ। मतलब वही हर चैंपियन जो आके बताता है कि भाई मैंने बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया और मैं फाइनली आपके सामने एक न्यू चैंपियन बना खड़ा हूँ। वही सब बातें यहाँ पे बैकी लिंच करती है। बैकी लिंच का ये प्रोमो चल ही रहा होता है, इतने में लिव मॉर्गन का थीम सॉन्ग हिट हो जाता है और कहना पड़ेगा यार लिव मॉर्गन के लिए मतलब क्राउड क्या सपोर्ट कर रहा है। बेशक Liv Morgan women's battle royal हार गई थी बट यार क्राउड बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रहा है लिव मॉर्गन को। लिव मॉर्गन आती है रिंग में और वो सबसे पहले बैकी लिंच को कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं कि भाई फाइनली तुम चैंपियन बन चुकी हो। इसके बाद लिव मॉर्गन बैकी लिंच को एक रियलिटी चेक देते हैं कि भाई देखो तुम चैंपियन तो बन गई, पर ये बात तुम्हें भी पता है कि मैं इतने क्लोज थी चैंपियनशिप जीतने के, बट समहाउ तुम इस चैंपियनशिप को जीत चुकी हो और तुम एज अ चैंपियन यहाँ पे खड़ी हो। बट एक बात याद रखना, अभी तो मैं ये चैंपियनशिप नहीं जीत पाई हूँ बट मेरे को तब तक चैन नहीं आएगा जब तक ये बेल्ट मैं अपने कंधे पे ना देख लूं। मतलब उन्होंने क्लियर कर दिया था कि भाई बैकी लिंच तो बच के रही हो, मैं तेरे से चैंपियनशिप तो लेने वाली हूँ। अब इन दोनों का ये प्रोमो चल ही रहा होता है कि इतने में हमारी मोटल्लो नाया जैक्स निकल के आती है। नाया जैक्स बोलते हैं कि भाई देखो तुम दोनों आपस में ऐसे लड़ते रहो बट एक बात याद रखना, ये चैंपियनशिप तो सिर्फ मेरे पास आने वाली है। ये बुलाए में मत रहना कि मैं स्मैकडाउन के ऊपर चली गई हूँ तो मैं इस चैंपियनशिप का पीछा छोड़ दूंगी, मेरे को ये चैंपियनशिप किसी भी हालत में चाहिए। और फिर ऐसी बातों बातों में नाया जैक्स वर्सेस लिव मॉर्गन के बीच में एक मैच ऑफिशियल हो जाता है जो कि आज के शो पे होने वाला है एंड पॉसिबली जो भी ये मैच जीतेगा वो फेस करेगा बैकी लिंच को। नेक्स्ट इसके बाद गाइस शो पे हमको ड्राफ्ट देखने को मिलता है जिसमें डैमेज कंट्रोल और इंपीरियम जो है वो मंडे नाइट रॉ के ऊपर जाती है और केविन ओवेंस और जेड कारगिल जो है वो स्मैकडाउन के ऊपर चले जाते हैं। इसके बाद गाइस शो पे हमको गुंथर वर्सेस जेवियर वुड्स के बीच में एक सिंगल्स मैच देखने को मिलता है जिसकी स्टोरी हम सबको पता है कि लास्ट मंडे नाइट रॉ पे आके जेवियर वुड्स ने गुंथर को मैच के लिए चैलेंज किया था बट वहां पे टैग टीम मैच हो गया था, तो इसीलिए आज डब्ल्यू डब्ल्यू ने मंडे नाइट रॉ पे गुंथर वर्सेस जेवियर वुड्स के बीच में एक सिंगल्स मैच रखवाया था। मैच की अगर बात करें तो देखो मैच काफी कमाल का था। गुंथर आपको पता है हर मैच में अच्छा रेसल करते हैं और जेवियर वुड्स भी आप कहीं ना कहीं कह सकते हो कि गुंथर को थोड़ी बहुत टक्कर दे रहे थे बट फिर भी सभी को इस मैच का रिजल्ट तो पहले से पता था कि गुंथर कुछ भी हो जाए मैच तो हारने वाले नहीं है, तो गुंथर इस मैच में बहुत इजीली विक्ट्री ले आता है और भाई जेवियर वुड्स को कह सकते हो उन्होंने बहुत बुरी तरह से हराया। इसके बाद गाइस शो पे हमको ड्राफ्ट का सेकंड राउंड देखने को मिलता है जो कि आईशोस्पीड और लोगन पॉल करते हैं जिसमें मंडे नाइट रॉ पे आते हैं CM Punk और Braun स्ट्रोमन और स्मैकडाउन के ऊपर जाते हैं the pride और टिफनी, मतलब कि CM Punk हमारे मंडे नाइट रॉ के ऊपर ही रहने वाले, जो कि मेरे ख्याल से एक अच्छी खबर है। इसके बाद गाइस लोगन पॉल का एक प्रोमो होता है जिसमें वो डेमियन प्रीस्ट की तरफ से जे उसो को भर भर के गालियां देते हैं और जे उसो के बारे में बोलते हैं कि भाई चैंपियनशिप के लिए मौका तो मिल गया CM Punk की बदौलत बट तू चैंपियनशिप जीतने नहीं वाला। डेमियन प्रीस्ट बैकलैश के अंदर से एज अ चैंपियन ही बाहर आने वाला, तेरे को पहले भी मौके मिले और तूने पहले भी मौके गवाए हैं और इस बार भी तेरे को जो मौका मिला है तो वो भी गवाने वाला है। Then हमको जे उसो देखने को मिलता है, जे उसो आके सीधा सीधा लोगन पॉल के ऊपर शॉट लेने लगता है कि भाई तू कैसा चैंपियन है, कभी कभी शो पे दिखाई देता है, डब्ल्यू डब्ल्यू तेरे को रेसलर की तरह कभी ट्रीट ही नहीं करती क्योंकि तू एक रेसलर है ही नहीं। अब इनके बीच में ये एक दूसरे को गाली देना प्रोमो वगैरह चल ही रहा होता है बट इतने में पीछे से फिन बैलर और जेडी मैकडोना आ जाते हैं और आके वो सीधा जे उसो के ऊपर अटैक कर देते हैं। लोगन पॉल यहाँ पे जे उसो को अपना वन लकी पंच लगाने के लिए जाता है बट वो गलती से जेडी मैकडोना को लग जाता है और भाई इसके बाद आप लोगन पॉल का रिएक्शन देखो भाई बहुत ही कमाल का था। इसके बाद गाइस लोगन पॉल और फिन बैलर मिलकर जे उसो की यहाँ पे बहुत बुरी तरह से पिटाई करने लगते हैं बट जे उसो को सेव करने के लिए यहाँ पे रिटर्न होता है हमारे monster among man Braun Strowman का। और भाई जैसे ही ब्रॉन स्ट्रोमन का थीम सॉन्ग हिट हुआ, भाई क्राउड इस पर लिटरली फट गया था। ब्रॉन स्ट्रोमन आते हैं, उन्होंने उठाकर फिन बैलर को पटका। लोगन पॉल को मारने के लिए चलते हैं बट लोगन पॉल वहाँ से खिसक लेते हैं। बट लोगन पॉल का जो फ्रेंड क्राउड में बैठा हुआ था ब्रॉन स्ट्रोमन उसको मारने के लिए जाते हैं बट बीच में फिर जे उसो आ जाते हैं कि भाई इसको रहने दे, इसने तो वैसे भी कुछ नहीं किया, आज हम लोग यहाँ से चलते हैं। और ब्रॉन स्ट्रोमन बहुत ईजिली वहाँ से जे उसो को जो है सेव करके ले जाते हैं। तो मतलब आज की मंडे नाइट रॉ पे हमको ब्रॉन स्ट्रोमन का रिटर्न देखने को मिल गया। I hope इनकी जो फ्यूड आ गया वो बहुत अच्छी होने वाली है। बट आज के मंडे नाइट रॉ का रिटर्न देख के भाई बहुत मज़ा आया। इसके बाद गाइस शो पे हमको Bronson Reed versus Sami Zayn के बीच में एक सिंगल्स मैच देखने को मिलता है, जो कि डब्ल्यू ने पहले से ही एडवर्टाइज कर रखा था, क्योंकि पिछले हफ़्ते की रो पे सेमी जेन के ऊपर अटैक कर दिया था ब्रॉन्सन रीड ने आके। और मैंने आपको तभी बता दिया था कि डब्ल्यू इस मैच को अगले मंडे नाइट रॉ पर ज़रूर करवाने वाली है। तो ये मैच चल रहा होता बट मैच का कोई रिज़ल्ट नहीं निकल पाता, क्योंकि चैट गेबल जो है वो सेमी जेन के ऊपर आकर बहुत बुरी तरह से अटैक कर देता है। तो इस वजह से इस मैच का कोई विनर नहीं निकल पाता बट चैट गेबल ने भाई सेमी जेन के ऊपर यहाँ पर आकर बहुत ब्रूटल तरीके से अटैक किया। चैट गेबल और सेमी जेन की जो स्टोरी चल रही है ना, कसम से उसको देखने में मज़ा तो आ रहा बट डब्ल्यू मेरे ख्याल से चैट गेबल को सही से और ज़्यादा बुक कर नहीं पा रहे, क्योंकि चैट गेबल देखो हील तो बन गया बट डब्ल्यू की जो क्राउड है उसको सीरियस नहीं ले रही है। तो I think अगर डब्ल्यू चैट गेबल को थोड़ा सा और अच्छे से बिल्ड करेगी, उनको थोड़ा और हील कैरेक्टर दिखाएगी तो मेरे ख्याल से इस फील्ड में और ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि देखो सेमी जेन का कैरेक्टर तो पहले से बिल्ड है, बस चैट गेबल को और अगर डब्ल्यू अच्छे से बिल्ड कर देगी तो मेरे ख्याल से इनके बीच मैच देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। इसके बाद गाइस शो पे हमको ड्राफ्ट का थर्ड राउंड देखने को मिलता है, जहाँ पे एल डब्ल्यू और ड्रू मैकेंटायर जो है मंडे नाइट रॉ के ऊपर ड्राफ्ट हो जाता है, और शिंस्के नाकामुरा और सैंटोस एस्कोबार की जो टीम है वो स्मैकडाउन के ऊपर ड्राफ्ट हो गई है। इसके तुरंत बाद हमको ड्रू मैकेंटायर देखने को मिलता है, और भाई ड्रू मैकेंटायर यहाँ पे इस चीज़ से बहुत ज़्यादा भड़के हुए हैं कि उनको इतना लेट क्यों पिक किया गया, जबकि CM Punk को पहले ही पिक कर लिया गया था। वो यहाँ पे जेबीएल के ऊपर बहुत ज़्यादा भड़क रहे होते हैं, इतने में हमको CM Punk देखने को मिलता है, जो कि टॉप फ्लोर के ऊपर बैठे हुए होते हैं, कहीं पे वो आराम से जहाँ पे ऑडियंस वगैरह बैठी होती है, वहाँ पे CM Punk प्रोमो कट करना शुरू करते हैं और वो ड्रू मैकेंटायर को भर भर के गालियाँ देते हैं यहाँ पे, जिसपे ड्रू मैकेंटायर की बिल्कुल सटक जाती है। CM Punk को ढूँढने के लिए ड्रू मैकेंटायर बैक स्टेज चले जाते हैं। बैक स्टेज से गाइस हमको ब्रॉन ब्रेकर और शेमस के बीच में भी एक छोटा सा फेस ऑफ़ देखने को मिलता है, जिसको देख के लग रहा था कि शायद डब्ल्यू डब्ल्यू इस फ्यूड को आगे कंटिन्यू कर सकती है। और I think अगर डब्ल्यू डब्ल्यू इन दोनों के बीच में मैच करवाएगी तो मेरे ख्याल से काफ़ी इंटरेस्टिंग वो मैच देखने में होगा। वैसे इन दोनों के प्रोमो में हमको ड्रू मैकेंटायर भी देखने को मिलता है, जो स्टिल CM Punk को ही ढूंढ रहे होते हैं बैक स्टेज। इसके बाद गाइस हमको वुमेन्स डिवीज़न की तरफ़ से कैंडिस लैरी और मैक्सिन डुप्री के बीच में एक सिंगल्स मैच देखने को मिलता है। ज़्यादा कुछ बताने लायक इस मैच में है नहीं, बस कैंडिस लैरी इस मैच में जो है विक्ट्री ले जाती है। इसके बाद गाइस हमको बैक स्टेज से ड्रू मैकेंटायर देखने को मिलता है और फाइनली ड्रू मैकेंटायर उस जगह पे पहुँच चुके थे जहाँ से CM Punk उनको ऊपर से गालियाँ वगैरह दे रहे थे। ड्रू मैकेंटायर वहाँ पहुँचते बट CM Punk वहाँ होते नहीं और CM Punk का इतने में थीम सॉन्ग हिट होता है और CM Punk हमको देखने को मिलता है रिंग के अंदर और ड्रू मैकेंटायर इस टाइम वहाँ खड़े हैं जहाँ पहले CM Punk खड़े थे और CM Punk जो है वो रिंग के अंदर है। मतलब ड्रू मैकेंटायर का यहाँ पे दो दो बार पप्पू हुआ है। खैर CM Punk यहाँ पे प्रोमो कट करना शुरू करते हैं और वो ड्रू मैकेंटायर के बारे में बोलते हैं कि भाई देख ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, जितना लंबा तेरा टाइटल रेन रहा था बस उतना ही टाइम लूँगा, उतने टाइम के अंदर मैं अपना प्रोमो खत्म कर दूँगा। CM Punk बोलते कि देख भाई तूने मेरे को बहुत उंगली करी है, मैं इंजर्ड था, तू चाहता था कि मैं इंजर्ड हो जाऊँ, मैं इंजर्ड हो भी गया था, पर तूने उसके बाद भी चैन नहीं लिया, तू उंगली करता रहा, जिसकी वजह से तुझे रेसलमेनिया के अंदर अपना टाइटल खोना पड़ गया था। और अब एक बात बिल्कुल क्लियर है कि मैं जल्दी से जल्दी रिकवर होना चाहता हूँ ताकि मैं तेरे को फोड़ के रख सकूँ। मतलब CM Punk ने अपनी तरफ़ से ये चीज़ बिल्कुल क्लियर कर दिया कि जैसे ही वो रिकवर हो जाते हैं अपनी इंजरी से, वो सीधा ड्रू मैकेंटायर से लड़ने वाला है। और ये फ्यूड आप कहीं ना कहीं कह सकते हो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है। ड्रू मैकेंटायर और CM Punk के बीच में जो भी चल रहा है ना बिगड़ लड़े, भाई बहुत इंटरेस्टिंग है सब। बस सोचो कि जब ये लोग रिंग में होंगे, जब लड़ रहे होंगे, तब क्या करेंगे। फ़िलहाल आज का प्रोमो देखने में तो भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आया और CM Punk को बिगर उस हैंड कवर के देख के तो भाई बहुत सही लग रहा था और CM Punk मेरे को थोड़े से बल्कि भी लग रहे थे यहाँ पे। I hope कि उनकी जो रिकवरी है वो जल्दी से पूरी हो जाए और आके वो सीधा ड्रू मैकेंटायर के साथ एक मैच रेसल कर ले तगड़ा सा। इसके बाद गाइस शो पे हमको ड्राफ्ट का फोर्थ राउंड देखने को मिलता है, जहाँ पे लीजा ड्रैगनोव और जजमेंट डे जो है वो मंडे नाइट रॉ के ऊपर जा चुकी है और नियोमी और चेल्सी ग्रीन और पाइपर जो है वो स्मैकडाउन के ऊपर जा चुकी है। इसके बाद गाइस शो पे हमको लिव मॉर्गन वर्सेस नाया जैक्स के बीच में एक सिंगल्स क्वालिफिकेशन मैच देखने को मिलता है एंड इस मैच में टिफनी भी आई भी थी रिंग साइड पे, पता नहीं क्यों, जबकि उनका इस चैंपियनशिप से कुछ लेना देना भी नहीं है, उनको तो बैली के साथ और नियोमी के साथ फ्यूड चल रही थी, पता नहीं क्यों इस मैच में वो देखने आई भी थी। बट टिफनी के इस मैच के अराउंड होने की वजह से नियोमी भी यहाँ पे आ जाती है और नियोमी और टिफनी के बीच में भाई बहुत बुरी भसड़ हो जाती है। टिफनी नियोमी को मार रही है, नियोमी टिफनी को मार रही है। लिव मॉर्गन और नाया जैक्स का जो मैच चल रहा था क्राउड का उस मैच से ध्यान हट के इन दोनों के ऊपर ध्यान चला जाता, बाद में फिर ये दोनों इधर उधर हो जाती हैं। और अगर हम मैच की एंडिंग की बात करें तो लास्ट में लिव मॉर्गन अपना फिनिशर लगाकर इस मैच में विक्ट्री ले जाती है, मतलब कि लिव मॉर्गन जो है वो क्वालिफाई कर गई है बैकी लिंच को फेस करने के लिए। I hope हमको ये मैच जो है वो बैकलैश के अंदर देखने को मिल जाएगा। बैक स्टेज से गाइस हमको जजमेंट डे का एक सेगमेंट देखने को मिलता है, जहां पे डेमियन प्रीस्ट जो है वो सारे ही जजमेंट डे के मेंबर्स पे गुस्सा हो रहे थे कि भाई तुम लोग कैसे हो, तुम लोगों से चीजें नहीं संभलती हैं, कहीं भी पिट के आ जाते हो। स्पेशली डोमिनिक मिस्टीरियो के ऊपर तो मेरे ख्याल से यार डेमियन प्रीस्ट ज्यादा ही भड़क रहे थे, जबकि डोमिनिक मिस्टीरियो तो भाई इंजर्ड है, वो कुछ ज्यादा चीजें कर भी नहीं रहे, पता नहीं फिर भी क्या उनका एंगल चल रहा है। I think W W धीरे धीरे जो है जजमेंट डे के ब्रेकअप की तरफ हमको ले जा रही है और डेमियन प्रीस्ट इसमें भाई अपना रोल बहुत अच्छे से निभा रहे हैं। इसके बाद गाइस शो पर हमको Awesome Truth versus Alpha Academy के बीच में टैग टीम चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलता है। ज्यादा कुछ बताने लायक इस मैच में है नहीं, बस ऑसम ट्रूथ इस मैच को जीत के अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लेती है। इसके बाद गाइस शो पर हमको ड्राफ्ट के दो राउंड और देखने को मिलते हैं, जिसमें फिफ्थ राउंड में न्यू डे और लायरा जो है वो मंडे नाइट रॉ के ऊपर चले जाते हैं और प्रीटी डेडली और कैंडिस लेर और इंडी हार्टवेल जो है वो स्मैकडाउन के ऊपर ड्राफ्ट हो जाती है। सिक्स्थ राउंड में गाइस एनएक्सटी की एक सुपरस्टार है ब्लेयर, पता नहीं शायद उनका ऐसे कुछ नाम है, और डीआईवाई को स्मैकडाउन के ऊपर ड्राफ्ट कर दिया जाता है और ब्रॉन्सन रीड और फाइनल टेस्टिमेंट को जो है वो मंडे नाइट रॉ के ऊपर ड्राफ्ट कर दिया जाता है। तो आज का जो ड्राफ्ट का राउंड थे छह के छह वो सारे खत्म हो जाते हैं इसी के साथ। अब बात कर लेते हैं गाइस शो के मेन इवेंट की। शो की मेन इवेंट में एक six man tag team match था जो कि डब्ल्यू ने पहले से ऑफिशियल कर रखा था। Ricochet and Andrade and Jey Uso versus Judgment Day के बीच में six man tag team match था। मैच की अगर बात करें तो देखो मैच काफी इंटरेस्टिंग था, क्योंकि शो के स्टार्टिंग में हमको जजमेंट डे और जे ऊसो के बीच में जो है वो थोड़ी बहुत फ्यूड देखने को मिली गई थी, तो इस चक्कर में मैच जो है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बन गया था। स्पेशली जे ऊसो के प्रेफरेंस से मैच काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग था। बट मुझे इस मैच में ऐसा लगा कि जजमेंट डे के बीच में थोड़ी बहुत कहीं कंफ्यूजन हो गया, क्योंकि जब डेमियन प्रीस्ट फिनिशर लगाने के लिए जा रहे होते हैं तो जेडी मैकडोना जे ऊसो को धक्का देके बचा लेते हैं। मतलब मेरे को ऐसा लगा कि जैसे जेडी मैकडोना ये चीज जान के करी है, जिसके बाद फिर जे ऊसो फायदा उठा के डेमियन प्रीस्ट को पहले सुपर किक लगाते हैं, उसके बाद फिन बैलर को एक स्प्रे लगाते हैं और फिर स्प्लैश लगा के इस मैच में जो विक्ट्री है रिकोशे, अंड्राडे और जे ऊसो ले जाते हैं और इसके साथ हो जाता है शो यहीं पे खत्म। मेरे ख्याल से डब्ल्यू डब्ल्यू ने शो काफी अमेजिंग बुक किया था और सच बताऊं तो यार ड्राफ्ट मेरे को लगा था कि काफी ज्यादा बोरिंग होगा, बट भाई ड्राफ्ट ने जो रोल प्ले किया है ना आज के शो पे, मजा ही आ गया उसको देख के। बाकी अब बैकलैश होने वाली है कुछ दिन में, उसकी मैच कार्ड और विनर प्रिडिक्शन की वीडियो चैनल पर जल्दी आने वाली है। फिलहाल ये वीडियो करता है खत्म, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूं आपसे न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर।